हेलो फ्रेंड मैसेल विशाल और आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूटुब चैनल पे तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में अपना अन्बोक्सिंग करने वाले हैं आपको इस्क्रीन पे जो दिख रहा है यह इस वाली टेंक की सब्सक्राइब कीज़े हमारे यूटुब चैनल को बेल अक्वों दबा दीजिए जिससे मेरे हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी तो फ्रेंड आज हमें डी एफ रोबोट ने बहुत ही जादा आमेजिंग चीज बेजिए और यह जो बे लिए 75 dollars का हे तो आप City से खरीज सकते हो और इसका मने को द भीलिंग विलिंग शPhìn है kle आव सबसे पहले जैसे देख लीकि 75D ढोलर की रेट है तो इस्यटीप्शन में में लिंक है वहाँ से जाके और भी सबसे पहले तो इसको अपन खोल लेते हैं यहां सबसे पहले तो फ्रेंट यह एक box है हमारे एक box के अंदर दूसरा वाला box है तो फ्रेंट यह इसलिए है कि ताकि यह जो अगर ट्रांसपोर में आये तो इधर उधर टकराने पर यह खराब ना हो या फिर हमारा कुछ सामान डेमेज ना हो इसलिए डबल सेप्टी के साथ में आता है तो यह जो जैसे आपको देख रहा है सेकंड वाला box यह वारा मेन पार्ट है और फ्रेंट जैसके आपको बहुत सारी बार मुबाइल उबाल खरीदते होंगे तो उसमें यूजर मेनुवल जो आता है उसे हम यूज में नहीं लेते हैं उस चाइब है जो हमारे सामने यह पिलोहे का और इसको बाद इसे खोलते हैं तो खोलने के बाद इसे दिखाई देता है यह बहुत ज्यादा अच्छ़ पैकिंग होता है देख लिजा आप इसके चारोर फो में उसके बाद देख लिज़िए एक मोटर इसके साथ में यह जो क्योंकि इस रोबोट में इसे लगने वाला नहीं है तो इसको अपन साइट में रख देंगे और जो हमार रोबोट के समाने यह सारे इसके अंदर इस टैप से देख लिजा तो सबसे पहले मैं आपको इसके मोटर दिखा देता हूं कि जिसमें पावर मिलेगी इसको तो यह वा यह प्ते अगरखत से गहुमाते हैं यह हस नहीं गुमती क्योंकि यह लगा हुआ है यह मोटर की स्पीड को कम कर देता है और इसका टौक है उसको बढ़ा देता है यह जो भूत ही कम एा इर्पिमपर गुमने वाली लेकिन इसका त्यों टोर्क होता यो बहुत जादा होता इसकी ताकत होती हो बहुत ज़्यादा मोटर की है क्योग की ढड़लेस मोटर है और इसके पाद देख लेते हैं इसके अंदर क्या निकलता है तो फ्रेंट जैसी देख लिए इसके जो अंदर चेन है हमारा टेंग जो इस चेन के उपर चालेगा इसे ट्रेक बेल्ट भी बोलते है तो यह निकला इसके दो पीस निकले है इसके अंदर से दोनों और लगाने वाले तो यह जो है प्लास्टिक का है फ्रेंटस मैं आपको दिखा देता हूँ और इसके उपर पूरा रोबोट है टेंक है वो हमारा रन करने वाला है तो इसके जो प्लास्टिक है वह भी बहुत अच्छी क्वालिटी है आसानी से तूटने वाली है नहीं और इसके बाद यह दोनों है दो पीस दिया इसके अंदर और इसकी लंबाई-अंबाई सारा रोबोट के हिसाब से बनाके बेज़ी है उन्हों ए उन्हों है उसके बाद यखους के इसके अंधर से विट निकलिए हैं έχ़ इसके अंदर अग्षम है क्यूद है और यह बिल लख बगत इसके अंदर आठह से दस 1 रख रहे हैं मुझे झाल ने के लिए इसको बीच के अंदर सपोर्ट लगेगा इसमें से इसके उपर ही हमारा बेल्ट है रन करने रही यह इसके लिज बलाए इसके प्लास्टिक वाली इसके ओपर ही स्कूरlica निकला हわか crash इसके अंदर ओ्मोटर भीन में और जो सारह के अंदर के लिए इसके अंदर या-जोप बहुत अच्छे क्वालिटी में लेकिन क्या होता है कि यह तो यह अश्ट्रा में फॉर्प। पीस दीए उन्होंने ताकि अपने इसे चेंज कर सकते हैं तो ये बहुत बात अच्छी लगी क्योंकि इन्होंने ध्यान रखा है क्योंकि बच्चे बच्चे इसको लेकर गिरा सकते हैं तो ये भी बहुत अच्छी बात है इन्हों की और इसके बाद जैसे देख लिजे ये अंदर से gear निकले हैं इसमें जैसे मैं निकालता हूँ इसको तो फ्रेंड इसमें gear है और एक ये जो हमारा screw कसने के लिए है नट बोट कसने के लिए इसको हम देशी बासा में पाना भी बोलते हैं और ये जो जयसे आप देख रहे हैं चार गियर हैं हमार पास तो ये जो गियर क्या काम करेंगे जो हमारा track belt है इसको हमारा motor से पावर देंगे तो 2 exercise में लगेंगे 2 exercise में लगेंगे 2 एक belt पर 2 दूसरे belt पर लगेंगे और हमारनए diesom मोटर से पावर लेकर हमारे जो बेल्ट है इसको रन करवाएंगे जिसे हमारे पूरा रोबोट है वो आगे की साइड में रन करेगा तो इस टाप से कनेक्टर के साइट में लग जाएगा इसमें तो मैं आपको दिखाऊँ हूँगा बाद में तो ये हम जो हमारे गेर इनको साइड में रख देंगे अभी अब हम क्या करेंगे इसके अनदर से और भी समान निकल राह को इनकाल देते हैं तो फ्रेंट जो reads निकल चुकें अब ये जो है चेशी है, चेशी connector है हमारे साथ में, और जो बड़े पार्ट दिख रहे हैं, यह हमारी मेन पार्ट है चेशी के, तो इसकी के उपर हमारा पूरा रोबर्ट बनने वाला है, और फ्रेंद, इसकी बात अच्छे लगी कि, इसे पूर अच्छे तरीके से पेक करके बैचा है, इन कुलेट आफ में आता है यह को आता ही ब्लेक प्लेक कलर में आता है के चार पांच कलर इसमें इसमें का सबसी है वल्मचे और इसमें जो matte finish black color का है यह और इसमें जैसे देख लीजे quality बहुत अच्छी लोगेका है पूरा है और इसके मोटा ही देख लीजे आप अच्छी खासी है और इसको मोड़ेंगे हाथ से तो मोडने वाला है नहीं है तो इसको quality बहुत अच्छी लगई और यह जैसे देख लेगा आप chassis दोनों साइटों में लगाएंगे इस टैप से और इसको पर जो हमारा टोप निकलाता अंदर से वो अला लगाएंगे और जो जैसे दिख लेगे और भी इसमें पार्टे इनको कसना पड़ेगा यहां पर अपन जिससे हमारी पूरी chassis बन जाएगी और यह जो सारी एसेसरी दिख रहे आपको जो हमारा वील है हमारा track belt है और motor है सारी इसके अंदर connect होईगी और उसके बाद यह चलने लगेगा इसका जो सबसे बड़ा बाट लगी मुझे यह belt बहुत अच्छा लगा इसके अंदर आप मुझे बताईए comment करके आपको क्या लगा अच्छी चीच क्या लगी इसके अंदर मुझे बताईए आप comment करके और अगले जो वीडियो आएगा क्योंकि फ्रेंड यह अभी लगबग मैंने अन्बोक्सिंग में इसका लगबग 9 मीट का वीडियो बन चुका है तो अगला जो वीडियो मैं इसमें इसे बना के दिखाऊंगा आपको किस टैप से यह वर्क करेगा किस टैप से चलेगा यह तो वेसे से बना लेंगे यह पर लेकिन अगली वीडियो में और इसवीडियो के में लाश्ट में आपको कुछ दिखांगा ताकि आपको अन्दाज़्ा हो जाए किस टाइप का दिखता है वो किस टाइप का लगेगा तो वो पिक देख सकते हो आप और वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल आको दबाना ना बूले जिससे मेरी हर एक नवी वीडियो को नोटिफिक्शन आपके सबसे पहले मिल जाएगी जे हिन जे भारत मिलते हैं अगली वीडियो में भीडियो कर देना इंवी जेड़ोग सब्से एक वे रगुब में आपके साहाएब हैं यजिए उले जाएब कर देल्यूब छेड्माल देट essa कि एंवी तुयार सबसें प्यारी जास Сब्सक्राइब कर देंवीं Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on we'll go And we'll grow in number Fueled by love to see the horizon Turn us to thousands